नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर और एक और मज़ेदार वीडियो और एक motivational video के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं आज। और मैं आपके साथ आज जो है परिचय कराना चाहूँगा, इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा अपनी स्टूडेंट दिव्या को, जिन्होंने कि ट्वेल्थ बोर्ड exam में अपने अच्छे नंबरों से पास की है, अच्छी परसेंटेज से पास की है। और आपको ये देखने को मिलेगा कि उन्होंने इस परीक्षा में कैसे अपनी स्ट्रैटेजी बनाई, कैसे उन्होंने पढ़ाई की। और मेरा सभी जो पेरेंट्स हैं, हमारे अभिभावक गण हैं, उनसे मेरा विनम्र अनुरोध है कि आप इस वीडियो को ज़रूर जो अपने बच्चों को भी दिखाएं, क्योंकि आपके बच्चे भी किसी न किसी क्लास में ज़रूर पढ़ रहे हो, ज़रूरी नहीं कि बोर्ड exam में ही पढ़ रहे हो, उनको भी सीखने को मिलेगा कि किस तरीके से हमें पढ़ाई करनी चाहिए, किस तरह से हमें लगातार एक कंटिन्यूसी बनानी चाहिए, वो सभी चीज़ें हम यहाँ पे दिव्या से डिस्कस करेंगे, ठीक है। और आप, आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ share और लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें। चलिए तो आज का वीडियो हम शुरू कर रहे हैं, आज का एक छोटा सा interview दिव्या के साथ। तो दिव्या, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
Thank you sir.
अच्छा, तो दिव्या, मैं आपको ये जानना चाहूँगा कि सबसे पहला जो रिएक्शन था आपका, वो आपके घर वालों का क्या था? सबसे पहला जो रिएक्शन था कि आपकी जब इतनी परसेंटेज सुनी उन्होंने, इतना अच्छे नंबर आए, तो उनका पहला रिएक्शन क्या था?
उन्होंने बोला कि उनको बहुत खुशी हुई, पर वो चाहते थे कि मेरे इससे भी अच्छे मार्क्स आए और मैं भी यही चाहती थी। और उन्होंने बोला कि इस साल कोई नहीं, इस साल इतना था, पर अगले साल हमें पता है कि तू इससे भी अच्छा करेगी और घर का नाम रोशन करेगी।
अच्छा, ठीक है। तो दिव्या, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपका जो ट्वेल्थ बोर्ड exam था उसमें आपके सब्जेक्ट्स क्या थे आपके?
सर उसमें मेरे subject Hindi, English, physics, chemistry और मैथ्स थे।
अच्छा, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, यानी कि आप पीसीएम ग्रुप से थी। और तो आपकी ओवरऑल परसेंटेज कितनी बनी आपकी ट्वेल्थ में?
मेरी 85.4 परसेंट।
अच्छा, 85.4% बनी, तो बहुत अच्छी परसेंटेज थी, काफ़ी अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया होगा। तो दिव्या, आपने जो ये इतनी अच्छी परसेंटेज लाने के लिए आपने मतलब कितना जो है मेहनत किया, क्या आपकी प्लानिंग थी, क्या आपने कुछ टाइम टेबल के अकॉर्डिंग भी पढ़ा, क्या थी मतलब ये?
यस सर, मैंने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पढ़ा और मैं पाँच घंटे पढ़ाई करती थी।
अच्छा।
और शाम को छः से नौ बजे तक मैं स्टडी करती थी और मॉर्निंग में भी मैं पाँच से सात बजे तक स्टडी करती थी। हर सब्जेक्ट को मैंने एक एक घंटा दे रखा था। और जैसे छः से सात बजे तक मैं फिजिक्स क्लियर करती थी अपना, अब सेवन से एट पी एम मैं अपना केमिस्ट्री क्लियर करती थी और एट से नाइन पी एम मैं अपना मैथ्स क्लियर करती थी। और फिर और सुबह मॉर्निंग में मैं पाँच से छः पाँच से छः बजे तक हिंदी क्लियर करती थी और सिक्स से सेवन पी एम सिक्स से सेवन ए एम तक मैं इंग्लिश क्लियर करती थी।
अच्छा, तो आपने मतलब सभी सब्जेक्ट को एक एक घंटा दे रखा था, आपने एक स्ट्रेटजी के साथ पढ़ा था पूरा इस तरह से, ठीक है। अच्छा, तो आपने जो बच्चे रिवीजन नहीं करते हैं, कहीं सोचते हैं कि हम डायरेक्ट पढ़ लें लास्ट में, तो रिवीजन कितना सपोर्ट करता आपको?
सर रिवीजन एक पढ़ाई के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि इससे हमें ये पता चलता है कि अभी तक हमने जितना पढ़ा है वो हमको क्लियर हो पाया है कि नहीं हो पाया है। क्योंकि फिर रिवीजन में ये होता है कि हम बार बार क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, बार बार सॉल्व करते हैं, तो इससे हमें नॉलेज का ज़्यादा हो जाता है।
अच्छा, अच्छा, ठीक है। अच्छा, जैसे सभी स्कूलों में लगभग जो है मंथली टेस्ट भी होते हैं सभी स्कूल में, ठीक है, तो मंथली टेस्ट की कितनी इंपॉर्टेंस थी आपके लिए?
सर मंथली टेस्ट को भी मैं exam की तरह ट्रीट करती थी, क्योंकि exam में भी हम पूरी प्रिपरेशन करते थे और मंथली टेस्ट में भी हम पूरी प्रिपरेशन करते थे, क्योंकि इससे हमें ये पता चल जाता है कि अभी तक हमने जितना पढ़ा है कि हमें क्लियर हो पाया और ढंग से, अगर नहीं हो पाया तो हम अगले टेस्ट में उसका रिज़ल्ट और अच्छा देंगे।
अच्छा, तो देखिए मंथली टेस्ट भी भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी जो जो भी स्टूडेंट, जो भी हमें पेरेंट्स देख रहे हैं, वो जो है अपने बच्चों को मंथली टेस्ट के लिए भी बिल्कुल मोटिवेट कीजिएगा। अच्छा, तो दिव्या, जो बच्चे जो हैं, कई जो टॉपर्स होते हैं, जैसे कि आपने भी अच्छी परसेंटेज की, ठीक है, तो जो रिविजन पेपर होते हैं, जो प्रीवियस ईयर के पेपर होते हैं, जो पिछले कई सालों के पेपर होते हैं, क्या उनको आपने सॉल्व किया, और अगर सॉल्व किया तो उनसे कितनी हेल्प आपको मिल पाती है?
यस सर, हमने प्रीवियस ईयर पेपर भी बहुत सॉल्व किए, हमने 2011 से 2019 तक के पेपर सॉल्व किए और इससे हमें ये हेल्प मिलती है कि हमें exam का पेपर का पैटर्न पता चल जाता है कि किस हिसाब से पेपर आएगा। और इसे इसे करने पे ये हेल्प मिलती है कि हम बार बार जो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बार बार रिपीट होते हैं और हम उनको अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लेते हैं।
अच्छा, ठीक है, प्रैक्टिस और जो कुछ क्वेश्चन, क्योंकि कई बार जो रिपीट होते हैं वही क्वेश्चन अदल बदल के आते हैं, यही कहना चाह रहे हो?
Yes sir.
अच्छा, ठीक है। अच्छा दिव्या, जो आपका जो है, क्योंकि आपके लगभग सभी सब्जेक्ट में शायद बहुत अच्छे नंबर आ रखे हैं, इवन सारे पाँच के पाँच सब्जेक्ट में काफ़ी अच्छे नंबर आ रखे हैं, ठीक है आपके, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि फिर भी आपका जो है फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा था इनमें से?
सर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट मैथ्स है, क्योंकि मुझे मैथ्स में क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत इंटरेस्ट आता है, क्योंकि हम मैथ्स के क्वेश्चन को अलग अलग डिफरेंट वे में कर सकते हैं और इससे थोड़ा माइंड का पावर भी अच्छी तरह से बढ़ जाता है।
अच्छा, तो दिव्या का जो फेवरेट सब्जेक्ट था वो मैथ्स था, जिसमें कि मतलब लगभग काफ़ी बच्चे जो है अपने पसीने छूट जाते हैं, काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और कई बच्चे तो जो है टैकल भी नहीं कर पाते सही से। अच्छा तो दिव्या, तो मतलब मैथ्स आपका फेवरेट सब्जेक्ट था, तो इसके लिए मतलब कुछ स्ट्रेटेजी काम आती है या क्या करना पड़ता है इसके लिए, कैसे पढ़ाई?
सर मैथ्स के लिए तो सबसे पहला ये होता है कि हमें हर चीज़ चैप्टर वाइज पढ़ना चाहिए, क्योंकि हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो हमें एक एक टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाता है और अगर हमने बीच में कोई भी टॉपिक मिस कर दिया तो उससे हमें बहुत डिफ़िकल्टी होती है, क्योंकि हमें आगे चल आगे चलकर उसमें थोड़ा करने में थोड़ी दिक्कत आती है। इसलिए मैं हर हर क्वेश्चन को चैप्टर वाइज करती थी और हर क्वेश्चन को बार बार रिपीट करना सबसे ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम उसे बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो प्रैक्टिस से आपने सुना ही होगा कि practice makes a man perfect, और जब तक हम ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने ही क्वेश्चन हमें ज़्यादा अच्छी तरह से समझ में आ जाएंगे।
अच्छा, ठीक है, प्रैक्टिस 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 सबसे बढ़िया बात। अच्छा, तो मतलब जो और सब्जेक्ट जैसे कि फिजिक्स है मान लीजिएगा, ठीक है आपका, तो फिजिक्स में डेरिवेशन होती है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन होते हैं, तो मतलब इनकी कैसे आप सॉल्व कर पाते थे? क्योंकि कई स्टूडेंट हम देखते हैं कि जो है न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं कर पाते क्योंकि उनको डेरिवेशंस क्लियर नहीं होती, जो फॉर्मूला हम जो है निकालते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, उनकी मतलब कैसे आप उनको करते थे उनको आप?
सर फिजिक्स में तो ये है कि डेरिवेशन करने के लिए तो हमें तीन चार बार तो उस क्वेश्चन को बार बार करना पड़ेगा, क्योंकि हम बार बार उसको रिपीट करेंगे तो हमको पता चल जाएगा कि हमें कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ ख़त्म करना है। और जब हमें ये पता चल जाएगा कि हमें कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ से ख़त्म करना है, तो हम उसी के बेस में न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जब हमें फॉर्मूला डेरिवेशन जब पता है कि कैसी है तो हम फॉर्मूले से न्यूमेरिकल को कर सकते हैं।
अच्छा ठीक है, तो मतलब मेन डेरिवेशंस पे और तब उसके बाद न्यूमेरिकल पे, तो अब काफ़ी अच्छी पकड़ आपकी बन सकती है दिव्या के अनुसार। अच्छा दिव्या, जैसे हम देखते हैं कि केमिस्ट्री भी जो है काफ़ी डिफिकल्ट सब्जेक्ट माना जाता है पीसीएम ग्रुप में, तो क्योंकि उसमें पूरा एक रिएक्शन का झमेला होता है, केमिकल रिएक्शन होती है, ठीक है, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक पार्ट होता है, तो उनको आपने कैसे किया जो जितनी सारी जो रिएक्शन थी, क्योंकि याद भी नहीं होती कई स्टूडेंट कहते हैं शायद।
यस सर, वो केमिस्ट्री का ट्रिक तो ये था कि हम बार बार जो हमने जो बार बार हमने एक रिएक्शन की है हम उनको बार बार करें, क्योंकि बार बार करने से हमें ये पता चल जाता है कि हमें क्या किस वे में क्या करना है। जैसे कोई सा भी रिएक्शन होता है तो हम उसको बार बार करेंगे तो हमें वो अच्छी तरह से समझ में आ जाता है कि हमें किस वे में करना है उसे, और ये हैंडल हो जाता है फिर।
अच्छा ठीक है, मतलब बार बार रिएक्शन जो है आपने बार बार की लिखी होंगी। अच्छा, तो मतलब लिखने से कि याद करने से फ़ायदा होता है?
सर लिखने से ज़्यादा, क्योंकि जब तक हम जितना लिखेंगे हम उतना हमको ज़्यादा समझ में आता है, क्योंकि हम पढ़ने पे तो हम एक बार देख लेते हैं कि हमने पढ़ा है, तो उसके कुछ टाइम बाद देखेंगे फिर हम भूल जाते हैं कि हमने क्या करना है। पर जब हम लिखने में बैठते हैं तो हम तीन चार बार अगर उसको प्रैक्टिस करेंगे तो हमको लर्न हो जाता है कि किस वे में इसे हमने करना है।
अच्छा ठीक है, तो ये मैंने आपको पीसीएम ग्रुप के बारे में बोला, फिजिक्स का बता दिया दिव्या जी ने, केमिस्ट्री के बारे में बता दिया, मैथ्स के बारे में बता दिया किस तरह से आपने सॉल्व करने हैं। अच्छा दिव्या, मैं देखता हूँ कि जनरली जो साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट होते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वाले, वो जनरली जो है हिंदी इंग्लिश को बिल्कुल लाइटली लेते हैं, क्योंकि उनका जो मेन फोकस होता है वो तीन सब्जेक्ट पे होता है। ठीक है, तो हिंदी इंग्लिश में हालांकि आपके बहुत अच्छे नंबर आ रखे हैं इनके, लेकिन फिर भी आपने कुछ हिंदी इंग्लिश के लिए भी कुछ स्पेशल है आपके पास क्या?
सर हिंदी इंग्लिश को कवर करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये होता है कि हमें चैप्टर समझना पड़ता है, क्योंकि हिंदी में तो हम नॉर्मली हिंदी और इंग्लिश में हम नॉर्मली ये कहते हैं कि हम याद नहीं करते और हम अपनी लैंग्वेज में लिखते हैं, इसलिए इसलिए हमको ये ज़रूरी होता है कि हम जो हमारा चैप्टर है हम उसे उसको अच्छे से क्लियर करें और उसको अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके लिख सकें।
अच्छा ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा तो दिव्या, आपके पास जो इतने सारे सब्जेक्ट होते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का जनरली बहुत ज़्यादा दबाव होता है, तो मतलब इतने सारे सब्जेक्ट्स मतलब आपने हैंडल कैसे किए, मतलब इतना सारा प्रेशर आपने कैसे मतलब हैंडल किया इसको आपने?
सर जब तक किसी के अंदर कॉन्फिडेंस हो, ये करने का जज्बा हो, तो तब तक आदमी कुछ भी कर सकता है। पर ये अगर किसी के अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है तो वह हार मान जाता है कि वो ये नहीं कर पाएगा और उस काम को छोड़ देता है। तो अगर किसी के अंदर कॉन्फिडेंस है, जज्बा है, उस काम को करने का जोश है, तो वो किसी भी हैंडल अपने किसी भी काम को किसी भी तरह से हैंडल कर सकता है।
अच्छा ठीक है, जज्बा होना चाहिए आपको हैंडल करने का, तो आपको प्रेशर महसूस नहीं होगा दिव्या के अनुसार ही है। अच्छा दिव्या, आपने कुछ स्पेशल बुक्स या कुछ नोट्स थे आपके पास जिससे आपने पढ़ाई की हो?
यस सर, हम एन सी ई आर टी बुक्स और साइड बुक का भी यूज़ करते थे, और मेन तो ये था कि हमारे टीचर्स लोगों ने हमारी बहुत हेल्प की है। उन उन्होंने ही हमें नोट्स लिखवाए, जिस नोट्स की वजह से आज मेरे इतने अच्छे नंबर आए। मैं अपने उन अपने उन टीचरों को thank you बोलना चाहूँगी कि उन्होंने हमारा इतना सपोर्ट किया।
अच्छा ठीक है दिव्या, तो आपने ये बताया कि आपने किस तरह से इसको मतलब किया, कितना प्रेशर लिया और कैसे कैसे करके आपने इनको नोट्स और बुक्स भी आपको उसने बताया कि हमने एनसीईआरटी बुक और नोट्स से भी हमने काफ़ी मदद की। ठीक है दिव्या। अच्छा दिव्या, इन सब के अलावा हम देखते हैं कि आजकल स्टूडेंट ज़्यादातर जो है मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं और लगभग सभी के मतलब मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के पर्सनल फ़ोन है, तो आपके पास फ़ोन था या आप सोशल मीडिया फेसबुक व्हाट्सअप का यूज़ करते थे क्या आप?
जी नहीं सर, मेरे पास पर्सनल फ़ोन नहीं था और मैं सोशल मीडिया का भी यूज़ नहीं करती थी।
अच्छा, आपकी आईडी नहीं है फेसबुक पे?
नहीं, अभी भी नहीं है।
अच्छा, व्हाट्सअप पे कुछ?
व्हाट्सअप भी नहीं है अभी।
अच्छा ठीक है। अच्छा, तो मतलब जो मतलब फ़ोन मतलब आपका पर्सनल कुछ नहीं था?
पर्सनल नहीं था।
अच्छा, तो मतलब जैसे कि आप देखते होंगे कि मतलब आप पढ़ाई पढ़ाई कर रहे हैं, तो पढ़ाई पढ़ाई कर रहे हैं तो आप बोर भी होते थे क्या किस समय, या बोर होते थे तो आप क्या करते थे बोर से बचने के लिए?
यस सर, कभी कभी बोर तो हो ही जाते थे, तो जब बोर होती तो मुझे गाना सुनना बहुत पसंद है, तो इसलिए मैं गाने सुनती थी।
अच्छा, गाना सुनते थे आप। अच्छा, किस सिंगर के गाने सुनते थे मोस्ट ऑफ?
अरिजीत सिंह।
अच्छा, अरिजीत सिंह के ये गाने सुनते थे थोड़ा सा अपना माइंड रिलैक्स करने के लिए।
Yes sir.
अच्छा, माइंड को रिलैक्स भी थोड़ा ज़रूरी चाहिए। अच्छा अच्छा, तो दिव्या ये भी आपने बताया। अच्छा, तो जैसे कि हम देखते कि टीवी जो है सबके घर में है और मूवीज और लगभग डेली शो जो सुबह से शाम तक चलते रहते हैं, तो मतलब ये टीवी देखते थे आप, क्या देखते थे मतलब कैसे?
यस सर, टीवी तो हम देखते थे पर ओनली एक घंटा देखते थे। जैसे हम कॉमेडी शो देखते थे, रियलिटी शो देखते थे और बहुत सारे जैसे गाने वाने भी सुनते थे टीवी में, बस यही देखते थे। बाकी
अच्छा, तो मतलब देखते थे आप टीवी भी, लेकिन मतलब कि, कितना था उनका टाइमिंग?
एक घंटा ओनली।
अच्छा, वन आवर में मतलब मॉर्निंग शाम को?
शाम को।
अच्छा ठीक है, दिव्या ने ये भी बताया आपको कि किस तरह से वो इसको करती थी। अच्छा दिव्या, जो आपने परीक्षा दी तो सबसे पहले आप जब परीक्षा देने गई या आपने बोर्ड exam मतलब जो भी था आपने देने गई, तो आप क्या सोच के जाते थे कि हम मतलब घर से क्या सोच के जाते थे आप?
सर मैं घर से ये सोच के जाती थी कि मैं जो करूँगी सबसे बेटर करूँगी और सबसे अच्छा करूँगी, क्योंकि मैंने क्योंकि हम सब ये जानते हैं कि जब हम बोर्ड के exam देने जाते हैं तो हम बहुत नर्वस फील करते हैं, पर ये है कि नर वहाँ पे नर्वस फील करने का टाइम नहीं है, वहाँ पे अपने पोटेंशियल दिखाने का टाइम है कि हम अपना कितना पोटेंशियल लगा सकते हैं। हम अपनी तरफ से अपना बेस्ट देंगे और अपना बेस्ट ही करेंगे।
अच्छा, तो मैंने अच्छा कई बच्चे हमसे स्टूडेंट ये बोलते हैं कि सर मुझे याद था लेकिन वहाँ पे जाके मैंने मैं भूल गया, तो आपको भी कुछ ऐसा महसूस हुआ क्या?
जी नहीं सर।
अच्छा, तो मतलब ये बच्चे मतलब ऐसे बोलते हैं ना कि हमने याद किया सर और मैं वहाँ जाके भूल गया या नहीं आया मेरा पढ़ा हुआ, तो इसका मतलब क्या आप बोलना चाहिए कि नहीं आया पेपर में, तो मतलब क्या है इसमें?
सर इसमें तो ये है कि एक तो बच्चों की मेंटलिटी ये हो जाती है कि वो ये समझते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि जो हमने पढ़ा है वही है, उससे बाहर कभी आ सकता है। पर ये है कि हमें अपना अपना हमने खुद देखना है कि हम उसे किस तरह से हैंडल कर सकते हैं, चाहे वो हमें आए या ना आए, पर उससे रिलेटेड जो हमें आता है वो हम उसको लिख सकते हैं और उसमें भी हमें मार्क्स अच्छी तरह से मिल सकते हैं।
अच्छा, तो जिस समय आप जो है बोर्ड की क्लास यानी कि जो exam जो हॉल था आपका जहां आप बैठते थे, तो उस समय आपका मतलब दिमाग क्या चलता था, उस समय मतलब एटमॉस्फेयर कैसा दिखता था आपको?
उस समय सर मेरा दिमाग बस ये चलता था कि मेरे को सबसे मेरे को सबसे अपना बेस्ट देना है और सबसे अच्छा करना है। और मैं ओनली अपने अपने exam में कॉन्सेंट्रेट करती थी, बाकी तरफ मैं ध्यान बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती थी, चाहे कोई कुछ भी बोले।
अच्छा ठीक है। अच्छा तो दिव्या आपकी दसवीं में भी काफ़ी अच्छे परसेंटेज थी, आपको याद है क्या परसेंटेज कितनी थी?
Yes sir, eighty five point nine percent.
अच्छा, 85.9% की दिव्या की उसमें भी थी टेंथ में। अच्छा दिव्या, आपने अभी भी आपकी ट्वेल्थ में 85 प्लस 85 प्लस परसेंटेज आई है, तो आपको कहीं लगा कि यार थोड़ा सा मैंने ये गलती कर दी इसलिए थोड़ा सा मैं ज़्यादा नहीं ला पाई, या आपकी कुछ लगा हो तो आप बच्चों को शेयर करना चाह, चाहते हो कि ये गलतियां आप ना करें, जिससे आप लोग को लग रहा है कि थोड़ा सा क्या पता मेरा परसेंटेज थोड़ा डाउन हो गया या थोड़ा सा मुझे लग रहा है ऐसा कि यार ठीक है।
यस सर, मुझे अपना परसेंटेज थोड़ा डाउन लग रहा है क्योंकि जिस हिसाब से मैंने मेहनत की थी उस हिसाब से अगर मुझे नहीं मिला तो मुझे अच्छा नहीं लगा। क्योंकि ये है कि मैं हर हर टाइम पे अपना प्रैक्टिस करती थी, हर टाइम मतलब अपना टाइम मैंने ओनली सिर्फ स्टडी को दिया था। फिर भी अगर मेरे इतने नंबर आए तो फिर हो सकता है कि कहीं क्या पता हो कि मैंने कुछ चीज़ ढंग से ना पढ़ी हो या फिर मैंने जल्दीबाजी में या हड़बड़ी में काम किया हो, तो इसलिए ये भी हो सकता है।
अच्छा ठीक है दिव्या, तो आपका जो है जैसे कि हम देखते हैं कि जब ट्वेल्थ कर लेते हैं जनरली बच्चे तो कुछ एक उद्देश्य होता है, एक एम होता है, तो आपका कुछ एम?
यस सर, मैं एयरफोर्स में जाना चाहती हूँ।
अच्छा, तो दिव्या एयरफोर्स में जाना चाह रही है। अच्छा दिव्या, जो हमारे जितने भी पेरेंट्स देख रहे हैं, हमारे हमारे जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए अगर आप कुछ मैसेज कुछ बोलना चाह रही हो कि आप कैसे पढ़ें क्या ना करें, अगर आप कुछ बोलना चाहें तो।
सर, जो भी स्टूडेंट या फिर जो भी पेरेंट्स मुझे देख रहे हैं, मैं उन सबसे यही कहना चाहूँगी, पहले तो आप अपने बच्चे पे विश्वास करना सीखें कि वो कर सकता है। और जब तक किसी के अंदर कॉन्फिडेंस होता है, कॉन्फिडेंस ही मेन होता है, क्योंकि जब तक हमारे अंदर से नहीं आएगा कि हमें ये करना है तो हम ये नहीं कर पाते हैं। और ये भी है कि हमें जो भी पढ़ना है वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है, क्योंकि टाइम टेबल के हिसाब से हमारे एक शेड्यूल बना रहता है कि हमें इस तरह से पढ़ना है। और ये है कि बहुत सारे बच्चे होते हैं कि वो ढंग से समझ नहीं पाते हैं, वो रटते हैं उस चीज़ को। और हमें तो पता है कि जो रटी हुई चीज़ होती है वो ज़्यादा देर तक याद नहीं रहती, पर जो समझी हुई चीज़ रहती है वो हमेशा याद रहती है। तो इसलिए हमने रटना नहीं, हमें जो भी करना है समझ के पढ़ना है और समझ के ही उस क्वेश्चन का आंसर देना है। और हर किसी का डिटर्मिनेशन होता है, डिटर्मिनेशन होता है, कॉन्फिडेंस होता है और उनका डिसिप्लिन ही उनको लाइफ में कामयाब बनाता है। और मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस से ही कुछ हो पाता है, क्योंकि जब तक हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन समझ में आएंगे। तो मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि आप अपनी पढ़ाई पे फोकस करें और अपने ही अपना जो गोल है उसको भी साथ लेके चलें कि जो आप आगे करना चाहते हैं उसकी तैयारी भी कर सकते हैं उसके साथ साथ। बस, thank you.
अच्छा, तो ये इस तरह से आपने समझा होगा काफ़ी अच्छा तरह से। तो मैं दिव्या को आपके भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं कि आप अपने भविष्य में और भी सफल हो, इसी तरह से आप अच्छी परसेंटेज लाते रहें आगे की जितनी भी आपकी क्लासेस है, जो भी आप यहाँ पे अपना उद्देश्य है उसको आप पूरा करें। तो स्टूडेंट आपने और पेरेंट आपने देखा कि एक हमारी स्टूडेंट थी दिव्या, उन्होंने किस तरह से अपना टेंथ बोर्ड भी अच्छे नंबर से पास किया, ट्वेल्थ बोर्ड भी अच्छे नंबर से पास किया। उसने बताया कि उस तरह से किस तरह से उन्होंने रिविजन किया, किस तरह से टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पढ़ा, किस तरीके से उन्होंने प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व की और उसने बहुत अच्छी बात की, अपना पर्सनल फ़ोन यूज़ नहीं किया। और अच्छी बात है कि ये सोशल मीडिया है जो आज का, इसमें वो कमी एक्टिव रही, उन्होंने सारी आपको डिस्कस किया, ठीक है। तो आपने ये वीडियो पूरा देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद आपका, नमस्कार।